प्रादान मंत्री नरेंद्र मोधी सरकार के 9 साल पूरे होने की बात करेंगे प्राद का मतलब अहिंसा पर्मो धर्मा ज्यान में अज्ञात्म में गरीमा में अन्नदान में संगीत में सास्वत कवीताओं में हमारा देश भारत पूरविश्व में सबसे महान है बीर भोग्या वसुंद्रा यानि बीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धरती की मात्र भूमे की रक्षा करते हैं देख रहा है एक अकेला की तुरों को भारी पड़ रहा है देखिया 26 मही और आज ही के दिन देश में नरेंद्र मोधी सरकार को 9 साल पूरे हो गए और इस मौके पर आज हम आपको 9 साल पहले फ्लेश बैक में लेकर चलेंगे सवाल के साथ कि मोधी ना होते तो क्या होता मोधी ना होते तो देश कहा होता और मोधी ना होते तो आप और हम कहा होते देश कहा होता यहाँ दिलानी के हम कोशिश करेंगे कि 9 साल पहले का भारत कैसा था और 2014 के बाद नरेंद्र मोधी के प्रधान मंत्री पन्ने के बाद की भारत की क्या तस्वीर है न यह हम आपको दिखाएंगे, नौ साल पहले नरेंद्रमोदी भारत के नए नीती निर्माता बने और अपने क्रामतिकारी फैसलों से नए भारत की नीव रखी आज नौ सालों में भारत नरेंद्रमोदी के कदमों से चलता हुआ, वहाँ पहुँचा है जा दुनिया इंडिया को बॉस बुलाती है दो दिन पहले अमेरिका के राजदूद, एरिक गयारसिटी ने कहा है कि भारत की कमान अधबुत हातों में है अमद रहे हैं, दुनिया के 5G और 6G पर भारी है इंडिया के गुरुजी, यानि कि नरेंद्रमोदी सेंटराश्ट ने कहा है कि भारत की GDP पूरी दुनिया के मुखाबले मजबूती से बढ़ रहे है विल गेट्स कहे रहे हैं कि भारत ये अब दुनिया का भविश्य है लेकिन अब जरा ना, जो मैंने आपको बताया था ना, कि मोदी ना होते तो अब जरा आप 2014 से पहले का भारत याद की दिये कि आपको भारत की तारीफ में ऐसे स्टेट्मेंट याद है या थब किसी ने भारत को बॉस कहा था बलकि 2014 से पहले का भारत ये था कि जब जो है चीन, अमेरिका जैसे देश भारत पर दबाब बनाने की कोशिश करते थे थमक्यां देते थे और आज का भारत है कि जब अमेरिका जैसे देश के राश्पती हमारे प्रधानमंत्री का ओठोग्राफ भांगते है मोदी ना होते तो जयान से दिखिएगा अगली तस्वीर 2014 से पहले का भारत का ध्यान दीजिए चीन बॉर्डर पर लगातार घुसपैट करता था बॉर्डर इलाकों पर भारत को सड़क बनाने के लिए धमकाता था 2010 और 2013 में के बीश तीन साल की छोटी अवदी में 500 से ज़्यादा गुसपैट हुई लेकिन 14 के बाद भारत ने साबित किया कि इंच इंच के लिए भारत का सीना 56 इंच है गल्वान की गौरव गाता याद कीजे किसे ने सोचा था चीन के सैनिकू की ऐसी पिटाई होगी जब भारत ने चीन के गरूर की गर्दन तोड़ दा ली थी एक और तस्वीर आपको दिखाते है 2014 से पहले का भारत धियान दीजिए लेकिन 14 के बाद आए दे नोने वाले धमाके या आतंकी अमले अपना के बराबर है एक और तुल्ला 2014 से पहले का कश्मीर ध्यान दीजिए जहां एक तरह से हश शुकरवार को पत्थरबाजी का अगोशतनियम होता था अलगावादी देश की सरकारों को अपने आगे जुकाते थे अब यह वही कश्मीर है जहां अलगावादी जेल में है पत्थरबाजी अंदर हो चुकी है पत्थरबाज अंदर है और भारत कश्मीर में G20 की बैठक कर रहा है G20 की बैठक मोदी ना होते तो 2014 से पहले भारत विश्व अर्थविवस्ता में नंबर 10 पर था नरेंदर मोदी सरकार में भारत दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थवस्ता बन चुका है कश्मीर में पत्थरबाजी कश्मीर में G20 मोदीना होते तो आपकी TV स्क्रीन पर चीन पर निर्भरता अब आत निर्भरता 9 साल पहले मोदीना होते तो नरेंदर मोदी सरकार ने देश की राजनीती में भी एक बड़ा बदलावाया जहां 2014 से पहले परिवारवादी राजनीती देश पर हावी थी वहीं मोदी सरकार राश्वादी राजनीती को आगे बढ़ा रही है देश की राजनीती बदलने माली सबसे बड़ी तस्वीर धान कीजिए 2014 से पहले आयोध्या में प्रभुराम टेंट में थे वोट बैंक की राजनीती ने आयोध्या के सबसे अच्छूत जगा आयोध्या को बना दिया था और अब भवे राम मंदिर का निर्माण होता नजर आरा तौरर साथी नई संसथ भवन को लेकर देश में किस तरह का उत्साहा है देश में जुकने देंगे में जाते जाते वो भी आपको दिखा देते हैं हमें गर्ब होना चीए कि मानने मोदी जी ने हमारे देश के अंदर हर चीज वर्ल्ड में जो सबसे बड़ी चीज है हर चीज बनाई है मोदी जी ने बनाए तो बहुत सोच समझ के बनाए उन्होंने जो भी करा मैरे देश के विकास के लिए कर आए तो उसमें हमारे को कोई वो नहीं है हम तो चाते हैं कि मोदी जी ने जितना देश को आगे बनाए और आगे लेके जाएंगे यह अपना एक ऐसा निसान होगा जैसे बाहर जाने के बाद लोग कहते हैं मोदी जी मोदी जी यह मोदी जी नहीं इस देश की शान है आप भी हिंदुस्तान की संस्कृति हिंदुस्तान की महान परंपराओं के जबन बे बोलते समये कभी भी दुलामी वाली दिनों की मान सिकता मैं दूग बज जाना तो आप देखोगे कि कितने सारी पाल्टियों का नाम ही नहीं होगा उसमें संस्कों में वो इतियास बन जाए गाए कि क्या करें कि आप उसे जोएंद कीजिए बाईशकार मत कीजिए और जंदा के लिए आम जंदा के लिए काम कीजिए तभी देश तरकी के और और बढ़ेगा कॉंग्रेस पार्टी और उनके साथ ही रात निती करकर वोची रात निती का एक प्राण पेस करकर उसका भही साथ सब मिलके चलेंगे एक जूट हो के चलेंगे तो बहुत कुछ होगा गुलामी वाली यह चीज़ छोड़ दो उसमें अगर आप देखेंगे तो काफी सारे कल्चरल सिंबल्स भी आइड़ किये गए हैं अलग-अलग विविन प्रदेशों के विविन प्रांतों के अलग-अलग चीज़ों को आइड़ किया गया है जो कि हमारी सभ्यता और हमारी संस्क्रीटी को दर्शाता है तो ये कावी बहुत ही अच्छा कदम है मेरे लिए तो बहुत प्राउड बोवमेंटर बहुत अच्छा लग रहा है बिकोज इसका डिसक्शन के वल इंडिया लेवल पे नहीं आज वर्लेवल